अभी हाल ही में मेरे एक दोस्त से बात हुई है, वो बड़ा परेशान था, बोल रहा था कि यार Home Loan की किस्त बढ़ी जा रही है, जब से Repo rate बार बार बढ़ रहा और मेरे Home Loan की किस्त बढ़ती जा रही है, तो कैसे इससे निजात पाए। तो मैंने उससे बोला कि लोन रीफाइनेंस करवा लें। तो क्या होता लोन रीफाइनेंस और कैसे इससे हम अपने लोन में, अपने ब्याज में, अपने ईएमआई में छूट ले सकते हैं, कैसे हम उसमें फायदा ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे लोन रीफाइनेंस के बारे में। सो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मालूम है हमारा मिशन है इंडिया को फाइनेंशियल अवेयर बनाना। तो आप हमारे उस मिशन में जुड़ के हमारा साथ दे सकते हैं। सो आइए चलते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शैलेंद्र और स्वागत है आपका MARKETMYSTERY चैनल में। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि लोन रीफाइनेंस, लोन रीफाइनेंस क्या होता है और किस तरीके से काम करता है और ये हमें कैसे फायदा पहुंचाता है, किस तरीके से ये हमारी ब्याज को कम कर देता है, कैसे ये हमें ईएमआई में फायदा पहुंचाता है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, दिनों दिन महंगाई बढ़ती जा रही है और महंगाई को कंट्रोल करने के लिए Repo rate बढ़ाया जाता है और Repo rate जब बढ़ता है यानी आरबीआई जब Repo rate बढ़ाती है तो महंगे ब्याज दर पर बैंकों को पैसा देती है। तो बैंकों को जब महंगे ब्याज दर पर पैसा मिलता है तो बैंक वही महंगा ब्याज दर कस्टमर के ऊपर लगाता है और कस्टमर के जेब पे इसका प्रभाव पड़ता है। यानी जब ईएमआई बढ़ती है तो कस्टमर परेशान होता है, उसकी फाइनेंशियल स्थिति उसकी सारी बिगड़ जाती है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए? तो ऐसे में एक विकल्प आता है लोन रीफाइनेंस का। तो लोन रीफाइनेंस हमें कैसे कराना चाहिए और कब कराना चाहिए, तो आज की इस वीडियो में टोटल हम पांच पॉइंट में बात करेंगे कि लोन रीफाइनेंस हमें कब कराना चाहिए और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं। सो वीडियो के अंत तक बने रहें, पूरा देखें, स्किप ना करें, कहीं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट छूट ना जाए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। सो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे लोन रीफाइनेंस क्या होता है। देखिए, ऐसा कोई भी लोन यानी आपका Home Loan है जिसमें आप चाहते हैं कि कम ब्याज दर पे हम इसको रीफाइनेंस करा लें अपनी बैंक यानी मौजूदा बैंक से या किसी दूसरी बैंक से, उसको हम लोन रीफाइनेंस बोलते हैं। यानी जो अभी हमारा लोन चल रहा है किसी कारण से महंगा है या हमें वो पसंद नहीं आ रहा, हम चाहते हैं कि उसको रीफाइनेंस करा लें कहीं से दूसरी बैंक से या जिस बैंक में वहां से भी रीफाइनेंस करवा सकते हैं, जिससे आपकी ईएमआई और आपकी ब्याज दर कम हो सकती है। इसमें क्या होता है लोन रीफाइनेंस में कि आपका पुराना लोन है उसको बंद कर दिया जाता है और नए लोन को इशू कर दिया जाता है, नया लोन शुरू हो जाता है, फिर आप उसकी किस्तें भरते हैं और वो आप अपनी सुविधा के हिसाब से ईएमआई या अवधि कम करवा सकते हैं। कैसे मिलता है लोन रीफाइनेंस का फायदा? देखिए, लोन रीफाइनेंस हम कम ब्याज दर पर लेते हैं जिससे ईएमआई हमारी अपने आप कम हो जाती है। चाहे आप तो आप इसमें लोन की अवधि कम करवा सकते हैं। लोन की अवधि कम होने से लोन का पुनर्भुगतान आप समय से पहले कर सकते हैं। ऐसे में आप अपने Home Loan को समय से पहले भुगतान कर सकते हैं। कब कराना चाहिए लोन रीफाइनेंस? इसमें हम टोटल पांच पॉइंट में बात करेंगे कि लोन रीफाइनेंस हमें कब कराना चाहिए। इसमें हम पहले पॉइंट की बात करेंगे कि अगर लोन रीफाइनेंस का आप ऑप्शन चुनते हैं तो लोन की आधी अवधि से पहले अगर चुनेंगे तो आपको ज़्यादा फायदेमंद रहेगा, क्योंकि शुरुआत के दिनों में ईएमआई में ब्याज का हिस्सा ज़्यादा रहता है, तो ऐसे में आप कम ब्याज पे अपना रिफाइनेंस करवा के ईएमआई में राहत ले सकते हैं और अपना ब्याज भी कम करवा सकते हैं। इसमें हम दूसरे पॉइंट की बात करेंगे, लोन रिफाइनेंस का फायदा हमें तभी है जब अभी मौजूदा बैंक यानी अभी आपका Home Loan चल रहा है जो महंगे ब्याज पे चल रहा है और आप उसको भरने में सक्षम नहीं हो, यानी हर महीने आपको ईएमआई भरने में परेशानी हो, तो ऐसे में अगर आपको कोई सामने वाली बैंक कम ब्याज दर पे ऑफर कर रही हो आपको, तो ऐसे में आप रिफाइनेंस करवा के उसका ब्याज का फायदा ले सकते हैं और अपनी ईएमआई कम करवा सकते हैं। इसमें हम तीसरे पॉइंट की बात करेंगे। मान लीजिए कि आपने जहां से भी लोन लिया, कोई भी एक्स वाई जेड बैंक से लोन लिया है और वहां से आपको सुविधाएं ठीक नहीं मिल रही हैं, यानी वो आपका बिहेवियर बैंक का सही नहीं है और आपके साथ मैनेजर का या कंपनी का बर्ताव ठीक नहीं है, इसके कारण आप परेशान रहते हैं, सुविधाएं सही नहीं मिल पा रही, तो ऐसे अब में भी आप अपना लोन रिफाइनेंस करा सकते हैं कहीं बेहतर बैंक में जहां आपको अच्छी सुविधाएं मिल सके और अपना लोन आप स्मूथ चला सके। इसमें हम चौथे पॉइंट की बात करेंगे। मान लीजिए आपने Home Loan लिया है, एक निश्चित यानी फिक्स ब्याज दर पर ले लिया है, लेकिन अभी ब्याज दर घटने लगी है और इसके कारण आप चाहते हैं कि आप न्यू ब्याज दर पे आप लोन लें जिससे आपकी ईएमआई कम हो, लेकिन आपका बैंक है फ्लोटिंग रेट पे आपको रिफाइनेंस करने से मना कर रहा हो और आपका लोन को चेंज करने से मना कर रहा हो, तो ऐसे में आप लोन रिफाइनेंस करा सकते हैं किसी दूसरी बैंक से जहां आपको मौजूदा कम ब्याज दर पर लोन मिल सके, जिससे आपकी ईएमआई या टेन्योर आप कम करवा सकें। और हम इसमें अपने पांचवें पॉइंट और आखिरी पॉइंट की बात करेंगे। देखिए, मान लीजिए हमने जब लोन लिया था और उस समय हमारी फाइनेंशियल स्थिति सही नहीं थी, इसलिए हमने क्या टेन्योर यानी समय अवधि ज़्यादा कर ली थी कि भाई ये धीरे धीरे भरते रहेंगे, लेकिन अब मेरी जो स्थिति है, अब हमारी स्थिति जो है सुधर गई, अब हमारी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी हो, तो ऐसे में भी आप लोन रिफाइनेंस करा सकते हैं, यानी उसको समय को अवधि को आप कम करवा सकते हैं, जिससे आपका लोन का भुगतान जल्दी हो सके और जल्दी आप लोन से छुटकारा पा सकें। सो ओवरऑल अगर हम बात करें तो लोन रिफाइनेंस का हमें फायदा मिल रहा हो तभी हमें लोन रिफाइनेंस कराना चाहिए, बिना वजह हमें लोन रिफाइनेंस नहीं कराना चाहिए। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो, पसंद आया होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आया तो अपने दोस्तों परिजनों में शेयर करें और उन लोगों को भी शेयर करें जो लोन रिफाइनेंस कराना चाहते हैं, महंगे ब्याज दर पर लोन ले लिया है या उनको सही सुविधाएं नहीं मिल रही है। इन्वेस्टमेंट और फाइनेंस की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।